studyiq ias, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।
नमस्कार दोस्तों। दोस्तों Supreme Court का कल एक जजमेंट आया है जिसके बारे में काफी चर्चा हो रही है। इनफैक्ट आप में से कई लोगों ने रिक्वेस्ट भी किया मुझे कि सर इसके बारे में बताइए कि एग्जैक्टली ये मामला क्या है। अगर आप बयान देखोगे Supreme Court की तरफ से बोला गया है Hindu marriage not valid unless performed with requisite ceremonies. तो आखिरकार Supreme Court ने ऐसा क्यों बोला? ये कौन सा मामला है जो Supreme Court तक पहुंच गया जिसकी वजह से हिंदू शादी को लेकर Supreme Court को यह बयान देना पड़ा? आखिरकार क्या-क्या चीजें हुई हैं वो सब कुछ मैं आपको डिटेल से इस वीडियो के अंदर बताऊंगा, सब कुछ समझ में आ जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, लेकिन उससे पहले ध्यान रखिएगा आप में से जो भी लोग UPSC की प्रिपरेशन कर रहे हैं आप हमारे नए जीएस फाउंडेशन बैच को ले सकते हैं। देखिए ये ऐसा जीएस फाउंडेशन बैच है जिसके अंदर आपको पूरी तैयारी कराई जाती है, प्रीलिम्स, मेंस, इंटरव्यू, सब कुछ जो, जो आपको UPSC में तैयारी करनी होती है। अट्ठारह बुक्स आपको इसके अंदर मिलते हैं, पर्सनल मेंटर भी आपको अलॉट किया जाता है ताकि डायरेक्ट आप उनके साथ कनेक्ट में रह सकें। बस आपको हमारे वेबसाइट ऐप पर जाना है, कमेंट सेक्शन में लिंक है और यूज करना है कोड ANKITLIVE। ये कोड इस्तेमाल करने से studyiq के किसी भी बैच, किसी भी कोर्स को अगर आप ज्वाइन करते हो तो आपको मैक्सिमम जो डिस्काउंट है वो मिल जाता है। और इसके अलावा अगर आप एमसीक्यूज अटेम्प्ट करना चाहते हैं तो मेरे इंस्टा पेज पर जाइए, वहां पर स्टोरीज में जितने भी एमसीक्यूज हैं उसको आप अटेम्प्ट कर पाएंगे। चलिए शुरुआत करते हैं और सबसे पहले ये देखते हैं कि एग्जैक्टली हुआ क्या है। देखिए Supreme Court ने यह कहा है कि Hindu Marriage करना मतलब ये नहीं है कि आप नाच गाना कर लिए, खा लिए, पी लिए, मतलब कि आप जो बाकी की चीजें करते हैं ना किसी भी शादी में, नॉर्मली अगर आप देखोगे तो सिर्फ वही Hindu Marriage नहीं होता है। हम किसी भी हिंदू शादी को तभी कंप्लीट मानेंगे जो प्रोसेस बोला गया है Hindu Marriage एक्ट के अंदर, जब वो सारी चीजें कंप्लीट होती हैं, सही तरीके से की जाती हैं, तभी उसको हिंदू शादी माना जाएगा। ये Supreme Court का एक बहुत बड़ा फैसला है, ध्यान से समझिएगा। और मैं आपको बता दूं यहां पर Supreme Court की जो दो जज हैं, जस्टिस बीवी नागरत्ना और जस्टिस ऑगस्टिन जॉर्ज मसीह, उनके द्वारा ये पूरी सुनवाई की जा रही थी। और तभी यहां पर उन्होंने बोला कि Hindu Marriage अपने आप में, अपने आप में एक इंस्टीट्यूशन है ऑफ ग्रेट वैल्यू। मतलब हमारे इंडियन सोसाइटी में अगर आप देखोगे तो शादी का अपने आप एक बहुत महत्व है, तो हमें उसको डिग्रेड नहीं करना चाहिए अलग-अलग चीजें करके। तो अब क्वेश्चन ये है सबसे पहला कि आखिरकार ये मामला Supreme Court में गया कैसे और मामला है क्या। देखो क्या है ना, ये पूरा मामला एक कपल के बीच की लड़ाई कह लीजिए, उनके शादी को लेकर कह लीजिए, ठीक है। एक कपल है जिसके बीच में कुछ मतभेद हुआ जिसकी वजह से अल्टीमेटली मामला Supreme Court पहुंच गया। बेसिकली मैं आपको बताता हूं, एक कपल मतलब लड़का और लड़की मार्च 2021 में उन्होंने तय किया कि हम शादी करेंगे, उन्होंने एंगेज किया अपने आप को, और फाइनली जुलाई 2021 में क्या होता है, वो शादी कर लेते हैं। अब देखिए ये शादी कैसे होती है ये इंपॉर्टेंट है।
बेसिकली क्या है कि वहां पर एक लोकल रिलीजियस ऑर्गेनाइजेशन है, वहां से इन्होंने एक मैरिज सर्टिफिकेट निकलवा लिया। ये रिलीजियस ऑर्गेनाइजेशन का नाम है वैदिक जन कल्याण समिति, और वहां से इन्होंने मैरिज सर्टिफिकेट निकलवा लिया और इन्होंने कह दिया कि हम जुलाई 2021 में शादी कर चुके हैं। और इसी के बेसिस पर इन्होंने फिर क्या किया, उत्तर प्रदेश के अंदर वहां पर Uttar Pradesh marriage registration rules 2017 है, उसके बेसिस पर जो Hindu Marriage एक्ट होता है अपना शादी रजिस्टर करा लिया। Hindu Marriage एक्ट आपको पता होगा 1955 का ये कानून है, उसके तहत अपना ये शादी कंप्लीट करवा लिया और ये सर्टिफिकेट निकलवा लिया। और आपको पता ही हमारे देश में कोई भी सर्टिफिकेट वगैरह निकलवाना हो तो कितना आसान होता है, मुझे कोई बताने की जरूरत नहीं है। खैर अब देखिए क्या है ना कि यहाँ पर जो उन्होंने सर्टिफिकेट वगैरह निकलवाया, उन्होंने कहा लीगली कह दिया कि हम शादी कर चुके हैं, लेकिन अभी तक उन्होंने कोई भी जो रिचुअल होती है ना हिंदू मैरिजेस में उसको फॉलो नहीं किया था। खैर जो भी है, दोनों के परिवारों ने, लड़का और लड़की दोनों के परिवारों ने एक डेट फिक्स किया फाइनली अक्टूबर 2022। ठीक है, वो शादी का सर्टिफिकेट कब निकलवाए थे? 2021 में, लेकिन दोनों की फैमिलीज ने तय किया अक्टूबर 2022 में इनका प्रॉपर Rituals के तहत शादी किया जाएगा। चलो कोई बात नहीं, ठीक है, चलो लेट हो रहा है कोई बात नहीं, लेकिन क्या होता है कि ये Rituals होने से पहले, ठीक है, उनके बीच में मतभेद हो जाता है, दोनों लड़का और लड़की के बीच में काफी सारे मतभेद हो जाते हैं। और इनफैक्ट आप देखोगे तो जो लड़की है उन्होंने डाउरी का केस फाइल कर दिया पूर्व मैन के ऊपर, जो लड़का है और उसके परिवार है, लड़का का परिवार, उनके ऊपर डाउरी का केस दर्ज करा दिया। अब मार्च 2023 में देखिए क्या होता है, जो लड़का है वो बिहार के मुजफ्फरपुर फैमिली कोर्ट में डाइवोर्स के लिए पिटीशन डाल देता है। ठीक है, ध्यान से सुनते जाइएगा। लड़का क्या करता है, बिहार के मुजफ्फरपुर कोर्ट में, फैमिली कोर्ट में एक डाइवोर्स के लिए पिटीशन डालता है कि मैं लड़की से डाइवोर्स लेना चाहता हूं, तलाक लेना चाहता हूं। अब देखिए क्या होता है, लड़की का कहना था कि हम बिहार में केस नहीं लड़ सकते तो इस केस को झारखंड ट्रांसफर कर दिया जाए, और इसके लिए जो लड़की है वो Supreme Court चली जाती है। और Supreme Court में हियरिंग के दौरान देखिए क्या होता है, जो महिला की लॉयर है, जो लड़की की जो लॉयर है, उन्होंने Supreme Court में यह बयान दिया कि इस शादी को कानून की नजर में वैलिड नहीं ठहराया जा सकता क्योंकि Hindu Marriage एक्ट के तहत यह शादी अभी कंप्लीट हुई नहीं है। और मैंने आपको क्या बताया था कि कोई भी सेरेमनीज वगैरह अभी नहीं हुआ था, ये बस इन्होंने अपना सर्टिफिकेट जो है लीगल तरीके से निकलवा लिया। तो बेसिकली लड़की जो है वो Supreme Court में ये कह रही है कि मेरा इससे तलाक हो ही नहीं सकता क्योंकि हमारे बीच में अभी लीगल शादी हुई ही नहीं है। ठीक है, अब देखिए क्या होता है, ये सारी चीजें Supreme Court में चल ही रही होती हैं, लेकिन लड़का और लड़की कहीं ना कहीं उनको अकल आ जाती है, समझ में आ जाता है कि देखो ये कोर्ट कचहरी का मामला है, बहुत लंबा चलेगा। तो दोनों आपस में डिसाइड कर लेते हैं और अल्टीमेटली Supreme Court को ये कहते हैं कि आप प्लीज एज पर आर्टिकल 142 हमारे मैरिज को, हमारे शादी को इनवैलिड करार दे दीजिए। मतलब दोनों आपस में कुछ ना कुछ बीच में समझौता हो जाता होगा दोनों के बीच में। तो ये लोग कहते हैं Supreme Court से कि एज पर आर्टिकल 142। अब ये क्या है, आर्टिकल 142 बेसिकली Supreme Court को पावर देता है कि वो जस्टिस दिला सके कोई भी मामले में, किसी भी मामले में Supreme Court इस पावर का इस्तेमाल कर सकता है। तो लड़का और लड़की दोनों ने Supreme Court को ये चीज कह दी। अब क्वेश्चन यहां पर यह है कि जो हमारा Hindu Marriage एक्ट है 1955 का, उसमें रूल्स क्या कहते हैं। देखो ये बहुत इंपॉर्टेंट है समझना, तभी आप उस पूरे केस को समझ पाओगे। इसके अंदर जो 1955 का Hindu Marriage एक्ट है, इसके अंदर सेक्शन 5 यहां पर कंडीशंस डालता है कि कौन लड़का और लड़की शादी कर सकते हैं, ठीक है, उनको हिंदू होना पड़ेगा और उसी हिसाब से वो शादी कर पाएंगे। जो सेक्शन 7 है इस एक्ट का, वो ये कहता है कि कौन-कौन सी सेरेमनीज यहां पर करानी पड़ेंगी, जो हम कहते हैं ना प्रॉपर फेरा वगैरह लेना अग्नि के चा, चारों तरफ, तो वो सारी चीजें उनको प्रॉपर फॉलो करनी पड़ेंगी। और जब ये सारी चीजें हो जाएंगी तो as per section 8 of the act उनको मैरिज सर्टिफिकेट दिया जा सकता है, ठीक है। और यहां पर जो एक्ट है वो ये भी कहता है कि हर एक राज्य सरकार इससे रिलेटेड जो रूल्स हैं मैरिज से रिलेटेड वो बना सकती हैं। और देखिए इसीलिए मैंने आपको यहां पर बताया था ना कि दोनों लोगों ने Uttar Pradesh marriage registration rules 2017 उसके अकॉर्डिंग यहां पर जो सर्टिफिकेट है वो रिलीज करवा लिया था। तो वो उसी में उनको पावर मिलता है इस एक्ट के तहत किसी भी राज्य सरकार को कि वो रूल्स बना सकते हैं। अब देखिए यहां पर क्या है कि अगर कोई लड़का लड़की ये प्रॉपर Rituals फॉलो करते हैं और उनको मैरिज सर्टिफिकेट मिल जाता है as per Hindu marriage act 1955, तो उसमें उनको कई सारे एडवांटेजेस मिलते हैं, वो मतलब एक लीगल कपल बन जाते हैं। तो सरकार वगैरह से जो भी बेनिफिट्स हैं, जो भी वो पेश कर सकते हैं ना कि हाँ देखिए हम एक कपल हैं, हम शादीशुदा हैं, ठीक है। लेकिन ध्यान रखिएगा, मैं फिर से रिपीट कर रहा हूं, उनको तभी ये वैलिड माना जाएगा जब वो प्रॉपर Rituals फॉलो करेंगे। अगर उन्होंने सर्टिफिकेट निकलवा भी लिया और उन्होंने Rituals फॉलो नहीं किए हैं तो एक तरह से वो इनवैलिड माना जाएगा, यही Supreme Court ने कहा है। तो Supreme Court की जो बेंच है ना, दो जजों की बेंच, उन्होंने इस केस में यही कहा कि लड़का और लड़की दोनों के शादी को नल और वॉइड करार दिया जाता है, क्योंकि उन्होंने भले ही सर्टिफिकेट निकलवाया हो लेकिन प्रॉपर जो Rituals फॉलो करना चाहिए इस इस शादी में वो उन्होंने फॉलो नहीं किया था। और इसी के साथ साथ क्या है कि जो डाइवोर्स का पिटीशन डाला गया था तलाक का, उसको भी इनवैलिड करार दे दिया, मतलब उसको भी हटा दिया जाता है कोर्ट के द्वारा। और जो डाउरी का भी केस डाला गया था, डाउरी का, ठीक है, उसको भी एक तरह से क्वॉश कर दिया जाता है कोर्ट के द्वारा। तो सब कुछ सारा जो मामला है वो Supreme Court खारिज कर देता है और कहता है कि जो दोनों के बीच में शादी है वो एक्चुअली शादी है ही नहीं, ठीक है। अब क्वेश्चन ये है कि ये जो Hindu Marriage एक्ट है इसको, इसके इंपॉर्टेंस और ऑब्जेक्टिव को लेकर आ, क्या कहा Supreme Court ने। देखिए यहीं पर कई सारी चीजें हैं। Supreme Court ने करीब 18 पेज का ये पूरा रूलिंग दिया है और उसमें देखिए यहां पर क्या कहा है, Hindu marriage is a sacrament and sanskar, मतलब कि ये बहुत ही प्रॉपर तरीके से फॉलो होने वाली चीज है जो मैरिज होती है, Hindu Marriage. और यहां पर एक तरह से ये रिलीजियस चीज है, हमें इसको सही तरीके से फॉलो करना चाहिए। और जो इसको करता है it creates the foundation of new family. जब आप शादी करते हो ना तो एक फाउंडेशन बन जाता है एक नए परिवार का। और यहां पर देखिए Supreme Court ने ऋग्वेदा का भी जिक्र किया और कहा कि ऋग्वेदा के अंदर जो सप्तपदी होता है, मतलब कि जो, जो फेरा लिया जाता है ना सात अग्नि के चारों तरफ, तो उसमें सात फेरा लेने के बाद जो लड़का है वो क्या कहता है, लड़का कहता है कि इन सात फेरा के बाद हम दोनों दोस्त, दोस्त बन गए हैं, फ्रेंड बन गए हैं और हम चाहते हैं कि ये हमारी दोस्ती कभी ना टूटे। तो इसका भी जिक्र यहां पर Supreme Court ने कहा है और एक तरह से इसके इंपॉर्टेंस को बताया है Supreme Court ने और कहा है कि अगर कोई भी कपल मैरिज का दर्जा लेना चाहता है, मैरिड कपल का दर्जा स्टेटस लेना चाहता है, तो उनको प्रॉपर सेरेमनीज और राइट्स को फॉलो करना होगा, जो भी उस Hindu Marriage एक्ट 1950 के 55 के तहत कहा गया है। और ये सारी चीजें स्ट्रिक्टली फॉलो करनी होंगी। आप उसको मजाक के तौर पर नहीं ले सकते। आप ये नहीं कह सकते कि मैंने एक पार्टी दे दिया अपने दोस्तों को, उसमें खाना पीना था और हमने कह दिया कि हमारी शादी हो गई है। ऐसा नहीं हो सकता। प्रॉपर Rituals फॉलो करना जरूरी। हाँ, जो लोग नहीं करना चाहते तो वो Hindu Marriage एक्ट के तहत शादी नहीं कर सकते 1955। अगर उनको शादी करनी है, वो अपने आप को हस्बैंड वाइफ कहलाना चाहते हैं, तो उसका भी प्रोविजन कानून में है। जैसे 1954 का एक कानून है स्पेशल मैरिज एक्ट का, तो आप इसके तहत शादी कर लीजिए। आपको कोई हक नहीं बनता कि आप Hindu Marriage एक्ट के तहत जो चीजें कही गई हैं उसको मजाक बनाकर रखें, ठीक है। तो एक बहुत साफ-साफ निर्देश यहां पर Supreme Court की तरफ से आया है एंड आई थिंक कि एक बहुत इंपॉर्टेंट जजमेंट था ये। और मैं, मैं समझता हूं कि देखिए ये सिर्फ हिंदूज के लिए नहीं, किसी भी रिलीजन के लिए एक तरह से ये माना जाएगा फिर, मतलब चाहे वो इस्लाम हो, क्रिश्चियनिटी हो, कोई भी आप रिलीजन लीजिए, क्योंकि अगर Hindu Marriage के लिए कहा जा रहा है कि ये अपने आप में इतना सैक्रोसेंट है, तो वो एक तरह से आप कह सकते हैं कि हर एक रिलीजियस में जो शादी होती है वो अपने आप में काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंस रखती है, उसको आप मजाक के तौर पर नहीं ले सकते। और जो, जो ये मैंने आपको बताया ना स्पेशल मैरिज एक्ट, इसमें कोई भी धर्म, धर्म के जो पर्सन है वो शादी कर सकते हैं। तो जिनको अपने धर्म के हिसाब से नहीं करना वो इसके तहत अपना शादी करवा सकते हैं। खैर, जाने से पहले एक इंटरेस्टिंग क्वेश्चन, क्या आप बता सकते हो ये जो हिंदू कोड बिल है ये किसके द्वारा ड्राफ्ट किया गया था? आज़ादी के बाद ये हिंदू कोड बिल एक्चुअली लाया गया था, तो ये किसके द्वारा ड्राफ्ट किया गया था आपको बताना इन चार ऑप्शन में से। इसका राइट आंसर आप सबको पता है, मेरे इंस्टाग्राम पर तो मिलेगा ही, वहां पर अगर आप नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से ले सकते हैं इसका सही उत्तर। मैं कई सारे जो एमसीक्यूज हैं वो यहाँ पर स्टोरीज में डालता रहता हूँ। अगर आपको पीडीएफ ये तो टेलीग्राम पर आइए, अलग अलग सोशल मीडिया पर आप जुड़ पाओगे। और जैसा मैंने आपको बताया, अगर आप UPSC की तैयारी कर रहे हैं, कोई भी बैच चाहते हैं, you can just use this code ANKITLIVE to get maximum discount. And I hope कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूं आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.
studyiq ias, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।